पिछले वीडियो में हमने समझा कि Huskylens एक artificially intelligent vision sensing camera है, जो कि डिटेक्ट कर पाता है कि किस किस्म का object, face, line etcetera वो देख रहा है। इस वीडियो में हम Huskylens यूज़ करते हुए एक ऑब्जेक्ट क्लासिफिकेशन का प्रोग्राम लिखते हैं, जिसमें Huskylens डिटरमिन करेगा एक व्यक्ति ने face mask पहना है कि नहीं, एंड अकॉर्डिंगली microbit यूज़ करते हुए वो alarm बजाएगा। तो मैं make code dot microbit dot org में हूँ। मैंने यहाँ पर एक नया प्रोजेक्ट शुरू किया है और Huskylens यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमारे को Huskylens का एक्सटेंशन ऐड करना है। तो मैं यहाँ टॉप राइट में जाके एक्सटेंशंस में जाके Huskylens सर्च कर रहा हूँ और ये जो Huskylens का एक्सटेंशन है मैं इसको क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो अब हमारे पास ये Huskylens से रिलेटेड कई सारे प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स आ गए हैं। तो Huskylens यूज़ करने के लिए हमारे को सबसे पहले Huskylens में जाकर Huskylens को इनिशियलाइज़ करना पड़ता है और जो हमने कनेक्शंस बनाए हैं पिन नंबर 19 और 20 के, वो आई टू सी मोड में डेटा ट्रांसफ़र करते हैं। डिजिटल डेटा ट्रांसफ़र दो तरीके से हो सकता है, आई टू सी या यू ए आर टी। तो यहाँ पर हम आई टू सी यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट में हम कह रहे हैं कि ये जो Huskylens है, हम इसका कौन सा फीचर यूज़ कर रहे हैं। तो हम ऑब्जेक्ट क्लासिफिकेशन फीचर यूज़ कर रहे हैं, तो मैं ड्रॉप डाउन से इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद हम क्या चाहते हैं, जो भी Huskylens ने डेटा गैदर किया है, जब हम उसको यूज़ करेंगे और उसको हम डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स दिखाएंगे, वो जो भी डेटा गैदर करेगा उसको वो ऑटोमेटिकली सो टू से एक वेरिएबल कॉल्ड रिजल्ट में सेव कर देगा। तो हम यहाँ कमांड दे रहे हैं कि forever Huskylens request data once and save it into this variable called result. उसके बाद हम इंश्योर करना चाहते हैं कि Huskylens को डेटा जो है वो मिल गया, तो हम ये कमांड लेकर आ रहे हैं कि Huskylens make sure I D one and जो भी हमारी आई डीज़ हैं वो लर्न हो गई हैं। और हमने यहाँ पे तीन आई डीज़ को अपनी, अपने Huskylens को ट्रेन किया है कि वो तीन डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स को रिकग्नाइज़ करे और उसने उनको तीन डिफरेंट आई डीज़ असाइन करी हैं। तो हम इंश्योर करना चाहते हैं कि तीनों आई डीज़ जो हैं वो लर्न हो गई हैं। इसके लिए हम यहाँ से एक कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहे हैं कि इफ़, और हम इंश्योर करना चाहते हैं कि इफ़ दिस इज़ ट्रू, पर हमारी, हमारे को इंश्योर करना है कि तीन आई डीज़ लर्न हुई हैं। इसके लिए हम फिर लॉजिक में फिर से जाके ये एंड का बूलियन ऑपरेटर ला रहे हैं और हमारे को तीन चेक करनी है, इसलिए मैं इसी को डुप्लीकेट करके यहाँ पर इसको तीन बना रहा हूँ कि हम तीन this and this and this ये तीन कंडीशंस चेक हो जाएं। तो इसके लिए फिर मैं कह रहा हूँ कि if Huskylens I D one is learned from the result and two is learn from the result and I D number three is also learned. तो only when all three conditions are met तब ये जो कंडीशनल स्टेटमेंट है, ये जो इफ़ स्टेटमेंट है, इसके अंदर की जितनी कमांड्स हम डालेंगे वो एग्जीक्यूट होंगी। तो अगर ये तीनों कंडीशंस मीट हो रही हैं तब हम फर्दर कंडीशंस चेक करना चाहते हैं कि मास्क पहना हुआ है कि नहीं। तो इसके लिए हमारे को एक नेस्टेड कंडीशनल स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा। तो मैं इसमें फिर से एक और इफ़ देन ला रहा हूँ और ये इफ़ देन मैं नीचे नहीं लगा रहा हूँ, मैं ये पहले जो हमारा पहला स्टेटमेंट था उसके अंदर डाल रहा हूँ, यानी कि इंडेंट करके डाल रहा हूँ, यानी कि ये एक नेस्टेड कंडीशनल स्टेटमेंट है कि अगर ये सब चेक, ये सब जो तीनों कंडीशंस थी ये ट्रू हैं तभी ये वाली कंडीशन जो है ये एग्जीक्यूट होगी। और अब हम क्या चेक करना चाहते हैं कि Huskylens को जब हमने कोई object दिखाया तो उसने क्या आइडेंटिफाई किया कि क्या वो आई डी वन था, आई डी टू था या आई डी थ्री था। तो इसके लिए हम यहाँ से ये कमांड ला रहे हैं कि अगर Huskylens ने जो आइडेंटिफाई किया है वो फ्रेम पर, और यहाँ हमारे पास दो ऑप्शन है, फ्रेम और एरो। एरो line recognition में काम आता है, बाकी सब में फ्रेम चाहिए हमें। तो हम कह रहे हैं कि अगर Huskylens का जो फ्रेम है, जो उसका मॉनिटर है, अगर Huskylens ने आइडेंटिफाई किया है कि फ्रेम पर इस वक्त जो फोटोग्राफ या जो भी object आइडेंटिफाई हो रहा है वो आई डी वन है, तो क्या करो। तो I D one, if you remember, I D one is the photograph without the mask. तो अगर I D one without the mask है तो हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं मे बी कोई अलार्म बज जाए और microbit पे कोई हमें डिस्प्ले मिल जाए कि जो पर्सन एंटर कर रहा है उसने मास्क नहीं पहना है। तो इसके लिए फिर हम कुछ भी यहाँ डाल सकते हैं। तो मैं फॉर एग्जांपल कोई प्ले टोन सी कह रहा हूँ, which will serve like a alarm, और मे बी उसको हम टू बीट्स के लिए बजा देंगे। और हम साथ ही मे बी कुछ डिस्प्ले करना चाहते हैं तो मैं बेसिक में जाके आइकॉन लेकर यहाँ कह रहा हूँ कि मे बी क्रॉस आइकॉन दिखा दो कि it's this person is not permitted to enter the room. तो अब नेक्स्ट कंडीशन जो हम चेक करना चाहते हैं वो है कि अगर किसी ने मास्क पहना हो तो क्या हो। तो मैं तब ये जो हमारा सेकंड इफ़ कंडीशनल स्टेटमेंट है इसमें प्लस दबा रहा हूँ और फिर से प्लस दबा रहा हूँ, तो मेरे को ये एल्स इफ़ की कमांड मिल रही है। और मैं यहाँ पर इसको डुप्लीकेट करके कह रहा हूँ कि else if Huskylens determines की object जो है वो आई डी टू है, यानी कि जो भी एंटर कर रहा है उसने मास्क पहना हुआ है, तब हम क्या चाहते हैं, तो मे बी तब हम यहाँ पे क्रॉस के बदले maybe just a simple smiley face दिखा रहे हैं कि it's all okay, person can enter the room. और मे बी हम यहाँ पे कोई कुछ कोई हैप्पी म्यूज़िक बजाना चाहते हैं तो मैं म्यूज़िक में जाके यहाँ से ये ला रहा हूँ और यहाँ से मैं हैप्पी सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो प्ले साउंड हैप्पी और नॉट अनटिल डन, क्योंकि अनटिल डन की कमांड क्या है कि पहले फिर ये पूरी जो ट्यून है ये बजेगी, उसके बाद ये स्माइली फेस एग्जीक्यूट होगा, ये वाली कमांड एग्जीक्यूट होगी। इंस्टेड ऑफ दिस, इस ड्रॉप डाउन से मैं इन बैकग्राउंड सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो इससे क्या होगा कि अगर जो ऑब्जेक्ट डिटर्मिन्ड है वो है कि समबडी वेयरिंग अ मास्क, तो हैप्पी uh, जो साउंड है वो प्ले होनी शुरू होगी इन द बैकग्राउंड, और while it is playing next command जो है वो भी एग्जीक्यूट हो जाएगी। फिर इसके बाद मैं एक और एल्स इफ ऐड कर रहा हूँ, क्योंकि हमारी एक और पॉसिबिलिटी है कि Huskylens जो है वो आई डी थ्री देख रहा है, which means it's just a blank screen. तो this means this is regular, कोई एंटर नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर हम सिंपल मे बी एक टिक दिखा देते हैं microbit में कि सिस्टम इज़ रेडी, मतलब कि कोई भी रूम में एंटर नहीं कर रहा है। और उसके बाद फाइनली हमारे पास यहाँ पर एक एल्स है जो कि हम एक कैच ऑल बना सकते हैं, क्योंकि machine learning के साथ प्रॉब्लम क्या है कि जो पर्टिकुलर एल्गोरिदम यूज़ कर रहा है called, I think it's called nearest neighbour algorithm, हमें उसको हर ऑब्जेक्ट के लिए ट्रेन करना है। तो बहुत सारे ऐसे ऑब्जेक्ट्स होंगे जो कि Huskylens को नहीं समझ में आएंगे। तो हम लास्ट वाली कंडीशन में क्या कह रहे हैं, Huskylens में जाके मोर में जाके हम यहाँ से ये कमांड ला रहे हैं कि Huskylens show some custom text. यहाँ पर हम कुछ कस्टम टेक्स्ट दिखा रहे हैं जैसे कि प्लीज़ लर्न, यानी कि ऑब्जेक्ट आइडेंटिफाई नहीं हुआ। सो हम यहाँ मे बी ये भी कह सकते हैं ऑब्जेक्ट नॉट आइडेंटिफाइड। और Huskylens के कुछ कोऑर्डिनेट्स हैं, तो अभी हम मैं इसको डिफ़ॉल्ट वैल्यू पे डाल रहा हूँ और हम बाद में देख सकते हैं कि ये कहाँ डिस्प्ले हो रहे हैं और उसके हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं। तो ये जो हमारा प्रोग्राम है ये तैयार हो गया है। तो just to explain it one time, हमने ऑन स्टार्ट Huskylens को इनिशियलाइज़ किया और हमने कहा एल्गोरिदम जो है वो ऑब्जेक्ट क्लासिफिकेशन वाला है। फिर हमने Huskylens ने जो भी ऑब्जेक्ट रिकग्नाइज़ किया था उस डेटा को हमने रिजल्ट में सेव कर दिया। और उसके बाद हम कंडीशनल स्टेटमेंट्स यूज़ करते हुए सबसे पहले कह रहे हैं कि इंश्योर कर रहे हैं कि जितनी भी हमारी आईडीज़ जिनके लिए हमने Huskylens को ट्रेन किया था, यहाँ पर तीन, हम कह रहे हैं कि ये तीनों लर्न हो गई हैं। और अगर इंडीड ये लर्न हो गई हैं तब हम फिर नेक्स्ट इफ़ में स्टेटमेंट में जा रहे हैं जो कि एक नेस्टेड इफ़ स्टेटमेंट है। और हम यहाँ कह रहे हैं कि अगर आईडी वन आइडेंटिफाई हुई है, यानी कि मास्क नहीं पहना है, तो हम ये क्रॉस दिखा रहे हैं और ये अलार्म बजा रहे हैं। अगर आईडी टू आइडेंटिफाई हुई है, यानी कि मास्क पहना हुआ है, तो हम हैप्पी साउंड बजा रहे हैं और, और स्माइली आइकॉन दिखा रहे हैं। और अगर ब्लैंक स्क्रीन है तो हम कह रहे हैं कि कोई भी रूम को एंटर करने की कोशिश नहीं कर रहा है, तो हम सिंपली एक चेक बॉक्स दिखा रहे हैं microbit पर। और अगर बाय चांस कोई ऐसा ऑब्जेक्ट है जो कि Huskylens आइडेंटिफाई ही नहीं कर पा रहा है, तो Huskylens में फिर हम एक कस्टम मैसेज डिस्प्ले कर रहे हैं। ये कस्टम मैसेज Huskylens पे डिस्प्ले हो रहा है, microbit पर नहीं, जो कह रहा है कि just show object not identified.
और क्योंकि हम कुछ यहाँ पर डिस्प्ले कर रहे हैं Huskylens पे, तो it may be a good idea कि हम यहाँ पर जब ये Huskylens शुरू हो तो उसको हम क्लियर भी कर दें जो भी हम टेक्स्ट लिख रहे हैं। तो मैं यहाँ मोर में जाके ये Huskylens की ये कमांड ला रहा हूँ और मैं इसको यहाँ प्लेस कर रहा हूँ ताकि जब नेक्स्ट लूप रन हो तो जो भी पहले अगर ये डिस्प्ले हुआ था तो ये Huskylens clear all custom text on screen इस कमांड से ये जो है ये क्लियर हो जाए। ये जो अब हमारी प्रोग्राम है इसको मैं microbit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ और फिर हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। जैसा आप देख सकते हो कि Huskylens जो है वो फ़ोटोग्राफ जो देख रहा है वो विदाउट अ मास्क है, तो उसको वो ऑब्जेक्ट आईडी वन की तरह आइडेंटिफाई कर रहा है और इसलिए हमारे को एक क्रॉस का साइन और अलार्म जो है ये साउंड कर रहा है। इसके बाद अगर मैं इसको नेक्स्ट फ़ोटोग्राफ पे ले जा रहा हूँ जो कि ऑब्जेक्ट आईडी टू की तरह आइडेंटिफाई हो रही है क्योंकि ये विद अ मास्क है, तो हमारा जो microbit है वो हमारे को स्माइली आइकॉन दिखा रहा है और हैप्पी साउंड प्ले कर रहा है। और अगर मैं इसको ब्लैंक स्क्रीन दिखा रहा हूँ, यानी कि रूम में कोई एंटर नहीं कर रहा है, तो हमारे को microbit पर टिक का साइन मिल रहा है, यानी कि सिस्टम जो है वो तैयार है but nobody is trying to enter the room. अगर हम Huskylens को वो फेस दिखाते हैं जिस पे हमने उसको ट्रेन नहीं किया तब भी वो काम करता है, और इवन अगर हम एक फीमेल फेस दिखाते हैं जबकि हमने ट्रेन मेल फेस पे किया था तब भी वो काम करता है। Having said that, Huskylens बहुत सारे फॉल्स पॉजिटिव्स और फॉल्स नेगेटिव्स भी आइडेंटिफाई करता है। इट ऑल डिपेंड्स कि आप कितना ज़्यादा AI बेस्ड विजन मशीन को ट्रेन करते हो। तो आई होप आपको ये Huskylens का ट्यूटोरियल पसंद आया और आपको कुछ आइडिया मिला कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की दुनिया में विजन machine learning के थ्रू कैसे काम करती है।